देखिए, एक महंगाई सच्चाई है, इससे पूरे तरीके से इनकार नहीं किया जा सकता है। अगस्त में हमारे देश का जो इन्फ्लेशन रेट है वो सात दशमलव जीरो एक परसेंट है, जो फिर भी दुनिया की जो बाकी देश हैं उनके तुलना अगर आप करेंगे तो उससे काफ़ी कम है। अभी जर्मनी में 7.5 परसेंट है, यूरोपियन यूनियन में 8.9 परसेंट है, यूएसए में 9.1 परसेंट है, स्पेन में 10.8 परसेंट है। और कांग्रेस के युवराज राहुल गांधी ने जिस धरती से जाकर भारत की महंगाई की बात की थी, जो सामान्य तौर पर किसी विपक्ष के नेता को नहीं करनी चाहिए, उस धरती ग्रेट ब्रिटेन पे भी महंगाई दर 9.4 परसेंट है। तो बाकी देशों के तुलना में हमारी महंगाई दर फिर भी संतुलित है और हमने काफ़ी हद तक इसमें कड़े कदम उठाकर जो अगल बगल सुनामी आई हुई है, जो अगल बगल के बांग्लादेश की बात करें या श्रीलंका की बात करें, जहां की इकॉनमीज बिल्कुल ध्वस्त हो गई हैं। श्रीलंका में तो इकॉनमी अब बिल्कुल नामोनिशान नहीं रहा है और इन्फ्लेशन वहां पे 200 प्रतिशत के आसपास है। तो उसके बीच में हमारे प्रधानमंत्री जी के कुशल नेतृत्व में देश ने बहुत बेहतर परफॉर्म किया है। और आप पेट्रोल और डीजल की कीमतों की बात करेंगे तो अमेरिका ने भी अपने स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व को, जिसे सामान्य तौर पर वो कभी खोलती नहीं, 23 नवंबर 2021 को खोल दिया था ताकि पेट्रोल डीजल की कीमतों में कमी आ सके। लेकिन एनर्जी विभाग ने 26 जुलाई 2022 को बताया कि स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व खोलने के बावजूद जो पेट्रोल और डीजल की कीमतों की प्राइसेस है यूएसए में, उसमें सिर्फ 20 सेंट पर डॉलर की, पर बैरल की कमी आई है। तो आप सोच सकते हैं कि यूएसए के द्वारा कड़े कदम उठाने के बावजूद भी कोई बहुत इसका प्रतिफल नहीं निकला। एक प्रतिष्ठित मैगजीन है ब्लूम्सबर्ग, उसने बताया कि अभी मंदी का जो खतरा है वो पूरे विश्व में बहुत बड़े तरीके से मंडरा रहा है और अभी अमेरिका में करीब 38 प्रतिशत मंदी के आने का खतरा है, चाइना में 20 प्रतिशत के आसपास खतरा है और साउथ कोरियन जैसी बूमिंग इकोनॉमीज में भी ये 25 प्रतिशत के आसपास है। लेकिन उसी मैगजीन ने कहा कि भारत की कड़े आर्थिक नीतियों के कारण, प्रधानमंत्री के कुशल नेतृत्व के कारण ये खतरा भारत में शून्य प्रतिशत है, यानी बिल्कुल नहीं है। और आप देखें हमारे देश में लगातार कोरोना काल में हमारी सरकार ने 80 करोड़ लोगों को लगातार भोजन उपलब्ध कराया, राशन उपलब्ध कराया, जिसकी कुल कीमत दो लाख इकहत्तर हजार करोड़ रुपए आई थी। तो इसको भी बैलेंसिंग करने की आवश्यकता होती है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।